मेरे प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी की क्लास में तवर्ख का तीसरा व्यंजन द पढ़ेंगे द से बहुत सारे शब्द होते हैं देखना चाहोगे द से डमरू, डमडम, डमडम द से डंडा द से डोली द से डाकिया डाकिया वो होता है जो हमारी चिठिया यहां से वहां लेके जाता है द से डरना द से डिब्बा द से डगर डगर का मतलब रास्ता द से डोसा जो हम सब को और आपको बहुत अच्छा लगता है द से डबल रोटी ब्रेट को हिंदी में डबल रोटी कहते हैं अरे ये बच्चा देखो उनको याद से बोलो बच्चों अब आप डगर को पहचानते हो और डगर से आपने बहुत सारे शब्द भी किये हैं जिसमें से एक शब्द कौन सा था डगर से डमरू तो आओ हमें छोट इसी राइन कर ले करें बोलोगे मेरे साथ चल द से डमरू आया है डमडम शोर मचाया है मदारी जब इसे बजाए भालू अपना नाच दिखाए मजा आया आपने ये कविता करी शब्द करें तो अब हम दर को कैसे लिखते हैं देखें चलो आप अब तक तो आप हिंदी में जान चुके हो हम व्यंजन कितनी लाइन्स में लिखते हैं फाइव लाइन्स वन टू थ्री फोर फाइव और आज हम दर थ्री ब्यू लाइन्स में लिखेंगे कैसे बहुत असान है फर्स ब्यू लाइन में हमने चोटासा दादा जी का डंडा बनाया देखो चोटासा डंडा और इसके नीचे हमने ममा ऐसको ऐसे करके टांग दिया और क्या ये पूरा हुआ इसके उपर अभी हमें चत भी डालनी है तो ये बन गया आपका डर से डमरू हो गया ना झाल